Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम सिंपल ये सीधी पट्टी की हेल्प से कान्हा की ड्रेस बनाना देखेंगे। ये आप हल्की ठंडी में पहना सकते हैं, एकदम लाइट वेट सी हमारी ये ड्रेस होने वाली है। ये देखिए, हमने यहाँ से बुनाई स्टार्ट की है। ये हिस्सा हम कान्हा के गले पे इस तरह से बांधेंगे। इस तरह की ड्रेस आप पहना के ठंड में कान्हा को सुला भी सकते हैं, बहुत कंफर्टेबल होती है। और इस पर आप नीचे से कोई भी घेर बुन के पहना के फ्रॉक की तरह भी इसे बना सकते हैं। अभी ये स्टार्टिंग स्टार्टिंग की वीडियो है तो बहुत सारे न्यू लोग होंगे, इसीलिए मैं एकदम सिंपल और आसान तरीका आपको बता रही हूँ। देखिए, गले पे बांधने के बाद ये दोनों पैर के नीचे से आएगी तो इसमें हमारी नैपी भी आ जाएगी। ये देखिए, डोरी को हम इस तरह से बांधेंगे। तो आप चाहें तो डोरी को एक्सचेंज करके बांध सकते हैं और आप चाहें तो आगे भी बांध सकते हैं। मैं इसे एक्सचेंज करके पीछे की साइड ही बांधूँगी और अभी भी इसमें एक्स्ट्रा ऊन है वो सब हम कट कर देंगे। एकदम हल्का सा आपको बांध लेना है इसे। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एकदम इजी तरीका मैंने आपको बताया है। यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा ऊन है देखिए ये हम कट कर लेंगे। तो कुछ इस तरह की फिटिंग आई है, आप पीछे से देख सकते हैं पूरी की पूरी नैपी आ गई है और फ्रंट से कुछ इस तरह का लुक है। छः नंबर के कान्हा को मैंने पहनाया है, बट मेजरमेंट चार्ट आपको सभी साइज में मिल जाएगी, तो आप इसे किसी भी साइज में बना सकते हैं। बहुत ईजी है इसे बनाना। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा के लिए। अब देखिएगा, सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये ऊन लिया है। ये जो ऊन होता है ये देखिए बहुत पतला आता है, कढ़ाई करने के लिए आता है। मैं इसे डबल करके यूज़ करती हूँ तो ये हमारे नॉर्मल ऊन के जितना मोटा हो जाता है। इसमें बिल्कुल भी रेसे नहीं आते हैं, इसलिए मैं इसका यूज़ करती हूँ। साथ में मैंने 2.5 mm में क्रोशिया हुक ली हुई है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एकदम सिंपल और आसान तरीका बताऊंगी, आसानी से आप इसे बना सकते हैं। सबसे पहले हमें देखें ये इस तरह से एक नॉट लगा लेनी है, ये ऐसे करके। ये देखें, ये हमारे यहाँ पे एक लूप आ गई। अब इसमें अपने हुक को डालेंगे और इसे टाइट करेंगे, इतना टाइट कि हुक हमारी आसानी से सरकती रहे। अब आप इस हुक के फेस को ध्यान दीजिएगा। अभी ये स्टार्टिंग स्टार्टिंग की वीडियो है ठंडी की, इसलिए मैं एकदम डिटेल में आपको बता रही हूँ। ये देखें, ये इस तरह से ऐसे नीचे से ले जाना है और ये फंसा के उनको खींच लेना है। ये एक चेन बनाई हमने, ये दो चेन, ये तीन चेन। क्रॉसिया कैसे चलाएं इसमें मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है, आप चेक करिएगा। चार चेन, पाँच चेन, छः चेन, सात चेन, आठ चेन। आपको गिन के नहीं बनानी है, ऐसे ही मैंने बस बता दिया है। हम इसे लंबा सा बनाएंगे। चलिए लंबा सा बनाती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इतनी लंबी से बनाया है। लगभग हमारा ये आठ इंच लंबाई की चेन बन गई है। इतनी बड़ी कि कान्हा के गले पे आप बांध लें इसे। अब देखिए, इस तरह से एक चेन बनाएंगे और इसे हम ऐसे लंबा करेंगे। लंबा करके बीच में से कट कर देंगे तो आपकी नॉट आ जाएगी। ये एक ऊन को पकड़िए और एक को खींच दीजिए, ये हमारा बन गया। इसे थोड़ा सा पास से कट कर देंगे। आप देखिए, एकदम सिंपल और आसान तरीके से ये सीधी सी लाइन हमारी बन गई है।
अब हमें अपनी आगे की बुनाई करनी है। तो ये चेन तो आपको ऐसे ही सभी साइज़ में बनानी है लंबी सी। अब आगे कैसे बुनना है, हुक को लेंगे। देखिए हुक का ये फेस हमेशा ऐसे नीचे की साइड अपनी तरफ़ रखना है। ये देख सकते हैं इसका फेस आप। हमें क्या करना है, इस हुक के ऊपर हम ये अपनी डोरी रखेंगे, उनको हमने लेना है और यहाँ से ऐसे करके निकाल लेना है। ये देखिए मैंने निकाल लिया। निकालने के बाद ये नीचे से मैंने इसे देखिए यहाँ उंगली में ऐसे दबाया हुआ है, जिससे हमारा ये निकले नहीं। अब हमें देखिए यहाँ चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। ये जो हमने स्टार्टिंग की तीन चेन बनाई, इसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं। हम डबल क्रोशिया पे काम करने वाले हैं। ये ऊन देखिए मैंने ऐसे डोरी के साथ में पकड़ लिया है। हम इस तरह से करेंगे, यहाँ ये डोरी के नीचे डालेंगे हुक को, यहाँ से ऊन को फंसा के निकाल लिया। हमारे हुक में आपको तीन फंदे दिख रहे हैं। हमें क्या करना है, इस तरह से किया, सबसे पहले दो फंदे से निकाला, फिर हमने दो फंदे से निकाल लिया, फिर हमने इस तरह से किया, ये हमारी एक डबल क्रोशिया बन गई है। देखिए ये हमने यहाँ पे डाला, ये इस तरह से हमने यहाँ निकाला। तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। अब आप देखिए स्टार्टिंग में जो हमने तीन चेन बनाई थी उसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं और दो डबल क्रोशिया हमने बनाई है, तो यहाँ पे टोटल तीन डबल क्रोशिया हो गई। हम इस तरह से करेंगे, यहाँ पे डालेंगे, फंदे को निकाल लिया। तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ डाला, ये फंदे को निकाल लिया। ऐसा करने से, ऐसे बनाने से आपकी फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। आप चाहे तो चेन में भी डाल के बना सकते हैं, बट इस तरह से बनाइएगा, फिटिंग आपकी बहुत अच्छी आएगी। अभी तक हमारे यहाँ पे टोटल पाँच डबल क्रोशिया बनी है। हम इसी तरह से डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। और ये देखिए ये जो ऊन है यहाँ पे हमारा इसी में ये दब गया है, तो उधर से हमारा खुलेगा भी नहीं बुनाई। आप चाहें तो नॉट लगा के भी स्टार्ट कर सकते हैं और आप चाहें तो इस तरह से भी कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे ऐसे ही डबल क्रोशिया बनाती हूँ, मैं ज़्यादा नहीं बनानी है, थोड़ी और बनाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे टोटल बारह डबल क्रोशिया बनाई है, आपको गिन के दिखा देती हूँ। ये देखिए ये जो हमने चेन बनाई थी स्टार्टिंग में वो हमारा एक माना ही जाता है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह, टोटल बारह डबल क्रोशिया हो गई है। हम इस तरह से करके इसे ऐसे फिर से करेंगे। हमें इसे कैसे टर्न करना होता है, टर्न करने से पहले आप एक और दो, दो चेन बनाइए, अब टर्न कर दीजिए। ये दो जो हमें अपने अभी दो चेन बनाई, ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया माना जाता है। अब यहाँ पे देखिए आपको इस तरह से चेन मिलती चली जाएगी। आप सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लीजिए, आपकी पूरी की पूरी बारह हो जाएगी। मैं आपको पूरी रो बुन के दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से किया और पहली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार।
हमारी देखिए दो डबल क्रोशिया हो गई है। सभी चेन में आप एक एक बार बुनते चले जाएं, आपकी बारह की बारह मिल जाएगी। आपको उतनी ही रिपीट करनी है जितना कि आपने अपने फर्स्ट रो में बनाई है। बहुत इजी है गाइस, एकदम सिंपल और आसान तरीका आपको बता रही हूँ। आसानी से आप बना सकते हैं, किसी भी साइज में बनाइए पहनाइए, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। ये देखें आराम से हमें बुनते चले जाना है। इस तरह की हुक आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, मैंने भी अमेजोन से ही मंगवाई है, तो आप चेक करिएगा आपको मिल जाएगी। ये देखिए ये प्लास्टिक वाली है, आप रबर वाली मंगवाइएगा। मेरे पास रबर वाली भी है, बट रबर वाली थोड़ी सी जल्दी ख़राब हो जाती है, बट कंफर्टेबल ज़्यादा रबर वाली होती है। ये इस तरह से ये देखें ये हो गया। अब मैं आपको गिन के दिखा देती हूँ, बिना गिने ही हमने बनाया है। ये देखें ये एक हमने जो चेन बनाई थी वो दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह की बारह हो गई। फिर यही चीज़ सेम हमें रिपीट करना है, फिर नेक्स्ट रो में हमें बारह ही मिलेगी। ये देखिए इस तरह से किया, यहाँ पे हमने एक दो, दो चेन बनाई और ये हमें ऐसे ही बुनते चले जाना है। तो चलिए अब मैं इसी तरह से इसे लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि हमें क्या करना है। देखें कितना आसान है, आसानी से आप बना सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे इतना लंबा बुन दिया है। आप देखें यहाँ पे अगर मैं आपको पूरी रो गिन के दिखाऊं तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, टोटल पंद्रह रो मैंने बुनी है। सबसे पहले मैंने आप देखिए ये सिंपल सी चेन बनाई। चेन के अंदर हमने यहाँ पे टोटल बारह डबल क्रोशिया बनाई है और यही बारह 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 हमारी रिपीट होती चली गई है। टोटल पंद्रह रो मैंने यहाँ पे बुनी है। ये मैं बना रही हूँ छः नंबर के कान्हा के लिए। सभी साइज में आप मेजरमेंट देख लीजिए कि आपको कैसे कैसे बनाना है। तो ये रहा हमारा मेज़रमेंट का चार्ट। आप देखिए यहाँ पे ये कान्हा जी का नंबर लिखा हुआ है। तो छः नंबर के लिए मैंने बनाया है। तो देखिए बारह मैंने डबल क्रोशिया बनाई है और टोटल पंद्रह रो बुनी है। तो जीरो साइज़ में आप सबसे पहले एक लंबी चेन बनाइए और उसके बाद उसमें आपको चार डबल क्रोशिया बनाना है। यही चार डबल क्रोशिया आपके रिपीट होते चली जाएगी और टोटल पाँच रो बुननी है। एक नंबर में आपकी छः डबल क्रोशिया बनानी है और सात रो बुनेंगे। दो नंबर में हमारी सात हमारी डबल क्रोशिया रहेगी और आठ रो हम बुनेंगे। तीन नंबर में हमारी आठ डबल क्रोशिया हमें बुननी है चेन के अंदर और टोटल नौ रो बुनेंगे। चार नंबर में हमें नौ डबल क्रोशिया बनानी है और टोटल ग्यारह रो बुनेंगे। पाँच नंबर में हमें दस डबल क्रोशिया बनानी है, टोटल तेरह रो बुनेंगे। छः नंबर में हमें बारह डबल क्रोशिया बनानी है, टोटल पंद्रह रो बुनेंगे जैसा कि हमने यहाँ पे बुना हुआ है। सात नंबर में हमें टोटल चौदह डबल क्रोशिया बनानी है और हम सत्रह रो बुनेंगे। आठ नंबर में हमें सोलह डबल क्रोशिया बनानी है, उन्नीस रो बुनेंगे। नौ नंबर में अट्ठारह डबल क्रोशिया बनानी है और बाईस रो बुनेंगे। दस नंबर में हमें बीस डबल क्रोशिया बनानी है और टोटल पच्चीस रो बुनेंगे। यहाँ पे आप इस मेजरमेंट चार्ट का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे एक और चेन रेडी की हुई है। हमें क्या करना है, इस चेन को हम यहाँ डाल देंगे। ये इस तरह से, ये ऐसे करके आपको फंसाना है और यहीं पे हमें निकाल लेना है। ये कमर पे बंधेगा। तो ये हमने देखिए निकाल लिया, ये इस तरह से। अब चलिए आपको पहना के भी दिखा देती हूँ। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप इसे बनाइए और पहनाइए। ये रहे छः नंबर के कान्हा जी। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने कान्हा जी को पहना दी है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आ गई है। इसे बनाना और पहनाना बहुत ईजी है। तो आप भी एकदम सिंपल और आसान तरीके से बनाइए और पहनाइए। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसे पहना के मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है, तो अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप कर दी है तो जाके चेक कर लीजिएगा। चलिए मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।